स्पगेटी सबको पसंद आने वाला संपोन मील है, इसमें कार्भुहाइड़ेट, प्रोटीन, विटामिन्स और फाइबर होता है, यह बिना कॉलेस्टरॉल के होता है, आईए तो शुरू करते हैं स्पगेटी बनाना सबसे पहले एक कटोरे में 150 kram bonless chicken, लंबाई में कटा हुआ, आदा छोटा चमज लसन अद्रक का पेस्ट, आदा छोटा चमज नमक, आदा छोटा चमज काली मिस्ट पाओडर, आदा छोटा चमज राक चोया सॉट, और आदा छोटा चमज मिनेगर डालकर अछे से मिक्स कर ले माँच पर बून लेंगे। अब इस不會 लंबाई में कटा हूआ प्याँ डाल कर एक से दो मिनिट तक मद्या माँच पर बून लेंगे। इसमें मेरिनेट की हुई चिकन दालें और certum depri provide अधा लंबाई में क्टा हूआ शिम्मला मिच दालें और एक मिनिट तक मद्यमाज पर भून लें और इसमें एक बड़ा टमाटर लंबाई में कटा हुआ डालें और एक मिनिट तक भून लें स्वाद अनुसार नमक, आदा चोटा चमच काली मिश्च पाउडर आदा चोटा चमच औरेगेनो, आदा चोटा चमच चिली फ्लेक, दो बड़े चमच चमैटो कैचप और आदा चोटा चमच विनेगर डालकर अच्छे से मिला लें अब इसमें दो बड़े चमच पानी डालें और अच्छे से मिला लें इसमें 250 gram boil की वी spaghetti डाले और अच्छे से मिला ले और 2-3 minute तक पकने दे अब इसमें हराप्यास डाले और अच्छे से मिला ले और 1 minute तक पकने दे घर्मा गरम लजीव spaghetti सर्व करने के लिए तयार है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है और अगर आपने सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज इस तरफ सब्सक्राइब का बटन दबाना ना बूलें लाइक करें और अपने फ्रेंड और रेलेटिव को शेर करें इस तरफ मेरे दूसरे वीडियो को देखने के लिए क्लिक करें मैं जल्दी नहीं रेसिपिस के साथ लोटूंगी Till then, take very good care of yourself and your family Stay healthy, happy and fit Thank you for watching Nalini की रसोई